हेलो।
अब बेटा ACP विक्रम राठौड़ बात कर रहा हूँ सीबीआई से।
Yes sir.
बताइएगा बेटा उस लड़की के साथ क्या रिलेशन है जो तुम्हारा न्यूड वीडियो सोशल मीडिया पे अपलोड किया जा रहा है? हमें यूट्यूब ब्रांच से मेल फॉरवर्ड हुआ है।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बेहतर होंगे, सकुशल होंगे। दोस्तों आज का वीडियो हमारा होने वाला है धोखे से फिल्म बन जाने के बाद जब आपके पास तथाकथित साइबर क्राइम वालों का फोन आता है तो उसके बाद वो आपसे किस तरह से बात करते हैं। आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं, एक भाई के पास फोन आता है साइबर क्राइम से CBI officer ACP विक्रम राठौड़ का, और वो भाई से किस तरह, यानी कि जो पीड़ित व्यक्ति है जिसके साथ ठगी हुई, उससे किस तरह से बात करता है और उसकी बातचीत के बीच में, उसके बातचीत करने के दौरान आप कैसे कैसे पकड़ सकते हैं कि जो अपने आप को साइबर क्राइम सीबीआई का अधिकारी बता रहा है उसकी किस किस बात को पकड़कर आप उससे क्रॉस क्वेश्चन कर सकते हैं। इसीलिए आज की ये वीडियो बहुत अहम होने वाली है। वीडियो शुरू करें उससे पहले आपसे निवेदन है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है स्टॉक्स बुल चैनल का। हर वीडियो में बताता हूं, मुझे खुद को अच्छा नहीं लगता, बट इतने भाई देखते हैं भाई, कम से कम सब्सक्राइब आप कर लेंगे तो आपका पैसा खर्च नहीं होगा। न जाने आपके यूट्यूब चैनल पे आपने कितने चैनल्स को सब्सक्राइब किया है, कोई पैसा नहीं लगता है। अगर आप करना चाहें, आपका दिल गवाही दे तो आपसे निवेदन जरूर करेंगे हम, ये हमारा काम है। आप सब्सक्राइब करें ना करें ये आपका अधिकार है, उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों आइए हम सीधा टॉपिक पर आते हैं और इस रिकॉर्डिंग की तरफ आपको लेके चलते हैं जिसमें एक तथाकथित ACP विक्रम राठौड़ धोखे से एक भाई की फिल्म बन जाने के बाद पीड़ित को ही धमकाने के लिए फोन करता है। शुरुआत में उसे ऐसा एहसास कराता है कि हम उसकी मदद करने के लिए फ़ोन कर रहे हैं, बट बाद में जब वो लड़का एक दो सवाल उससे कर लेता है तो उसको बुरा लगता है, तो उसके साथ किस तरह से बिहेव करता है। तो ये ऑडियो आपको पूरी सुननी है, आपको मज़ा आएगा, बोर नहीं होने दूंगा। ये आप लिख के साइड में रख लीजिए।
हेलो।
हेलो।
अब बेटा ACP विक्रम राठौड़ बात कर रहा हूँ सीबीआई से।
Yes sir.
बताइएगा बेटा उस लड़की के साथ क्या रिलेशन है जो
पहले तो मैं आपको बता दूं, ACP assistant commissioner of police, कितनी बड़ी रैंक होती है। वो किसी पीड़ित एक छोटे से आदमी जिसने एक कोई घटना की, उसके पास वीडियो कॉल आया, उसने उठाया, उसके पास फोन कर रहा है। क्या ऐसा संभव होता है?
नहीं होता है। बट कोई नहीं, वो अपने आप को ACP विक्रम राठौड़ बताकर बात कर रहा है।
जो तुम्हारा न्यूड वीडियो सोशल मीडिया पे अपलोड किया जा रहा है हमें यूट्यूब ब्रांच से मेल फॉरवर्ड हुआ है। हमारी टीम इन्वेस्टिगेशन कर रही है। हमें आपका और
ये इसकी जाहिलता है, इसको इन्वेस्टिगेशन बोलना नहीं आ रहा है और अपने आप को ACP विक्रम राठौड़ बता रहा है और भाई को धमकी दे रहा है कि यूट्यूब की तरफ से आपके पास, मतलब यूट्यूब की तरफ से हमारे पास आपके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए एक मेल आया।
फॉरवर्ड हुआ है। हमारी टीम इन्वेस्टिगेशन कर रही है। हमें आपका और लड़की का नंबर मिला है। और लड़की के लिए हमारी टीम निकल चुकी है बेटा अरेस्ट कर
यस सर। कुछ
देखिए ये बात वो हर ऑडियो में कहते हैं ताकि आपको डर लगे। वो ये बार बार ही कहते हैं हर ऑडियो में, बार कई ऑडियो में आपने सुना होगा वो, या फिर आपके पास फ़ोन किया होगा, फिर फ़ोन करेंगे कभी तो ये ज़रूर कहेंगे कि लड़की को अरेस्ट करने के लिए हमारी टीम निकल चुकी है। मेरे भाई अगर किसी ने जुर्म किया है तो दोनों के लिए टीम निकलती है यार। यहाँ तो इंडिया में ऐसा है कि लड़की के लिए पहले टीम निकल रही है और लड़के के लिए बाद में। मेरे भैया अपने इंडिया में तो लड़के के लिए पहले टीम निकलती है, लड़की को तो फोन करके बुलाया जाता है। यहाँ लड़की के लिए टीम निकाल दी बट लड़के को फोन कर रहे हैं। वाह यार उल्टी जन्ना।
कुछ नहीं मेरे पास कॉल आई थी उसकी।
अच्छा।
हाँ तो मैंने रिसीव किया तो देखा क्या वो अपने
नहीं तुझे पता है कि लड़कियों के साथ ऐसा इलीगल व्यवहार करना कानूनी अपराध है।
आहा।
तो सर
फिर भी आप उसमें अपना पर्सनल प्राइवेट पार्ट दिखा रहे हैं।
नहीं सर पहले कॉल आई उसने वीडियो मतलब कि वीडियो कॉल उसने किए। तो उसके बाद अपने आप वो अपने कपड़े निकालने लगे तो उसने वीडियो बना लिया मेरा।
ये तो माधव तो तुझे पता है ना ऐसे अननोन मेरा जान पहचान का नहीं तो उसे उस नंबर को ब्लॉक कर सकते हैं ना।
ये
अरे सर तो,
जाहिलों की जहालत आप देखिए, अपने आप को वास्तव में पुलिस वाला दिखाने के लिए बीच में गाली का इस्तेमाल भी कर, पर जाहिल इतना ब्लॉक ढंग से बोल नहीं पा रहा है। ब्लॉक को बोल रहा ब्लॉक, ब्लॉक कर सकते हैं।
तो हमें क्या पता था?
क्या नहीं पता था आपको?
अपने आप कॉल आई तो हमने रिसीव किया।
नहीं तुझे पता है अननोन नंबर है और मुझे कोई फंसा सकता है।
अबे जाहिल आदमी, अगर हमें ये पता होगा कि हमें कोई फंसा सकता है तो हम फोन क्यों उठाएंगे? जब नहीं पता था तभी तो कोई फोन उठाता है, फंसने के बाद पता चलता है।
अब इसका अंजाम भुगतने के लिए रेडी रहना बेटा।
वाह,
अब सर इसके लिए क्या करना होगा?
नहीं इसमें सेक्शन थ्री फोर एट का मामला है। सेक्शन थ्री फोर एट के तहत दो से तीन साल का कस्टडी हो सकता है और उसको तो अरेस्ट करने के लिए टीम निकल चुकी है। और आपका नंबर सर्विस लाइन पर है बेटा। ये मत
अब जाहिल इंसान की जहालत के एक ये जो लाइन इसने बोली है कि अब नहीं अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहो। सेक्शन 348 का मामला है। सेक्शन 348 के तहत आपके ऊपर 2 से 3 साल की सजा हो सकती है।
उसके लिए तो टीम निकल गई है और आपका नंबर भी सर्विस लाइन पर डाल दिया है। जहालत, जहालत, कोरी और पूरी जहालत। सबसे पहले इसने कोई भी सेक्शन उठा के सेक्शन 348 ऐसे ही बोल दिया, क्योंकि धोखे से फिल्म बनाने वाले जो लोग होते हैं ये अच्छे से जानते हैं कि जिसके साथ ये घटना हुई है, जिसको हम टारगेट कर रहे हैं, वो ऑलरेडी डरा हुआ है और डरे हुए इंसान को थोड़ा सा मेहनत करके और ज़्यादा डराया जा सकता है। इसलिए बस ये अपनी आवाज़ में थोड़ी कॉन्फिडेंस रखते हैं और कुछ भी मुंह से बोल देते हैं। इसने जो 348 सेक्शन का नाम बताया, ऐसे ही जबान से लगा निकाल दिया कि सेक्शन 348 के तहत आपके ऊपर कार्रवाई होगी। मैं आपको बता दूं दोस्तों, सेक्शन 348 होता क्या है। सेक्शन 348 होता है किसी से जबरदस्ती कोई बात कबूलवाने के लिए, किसी को गन पॉइंट पर लेकर कोई बात मनवाने के लिए, यानी कि कुल मिला के मोटा मोटा आप समझिए कि 348 की जो सेक्शन है ये उनके खिलाफ लगता है जो ज़बरदस्ती किसी से साइन करवाते हैं, ज़बरदस्ती डरा धमका के किसी से कोई बात कबूलवाते हैं, ज़बरदस्ती अपनी कस्टडी में लेकर किसी बात को, गलत बयान को कबूलने के लिए आपके ऊपर प्रेशर बनाते हैं। तो ये सेक्शन उन लोगों पे लागू होता है जो आपकी ज़िंदगी में आपके साथ ज़बरदस्ती करके, मतलब आपको डरा धमका के कोई बात मनवा लेते हैं, कहीं साइन करवा लेते हैं। और ये सेक्शन पुलिस पर भी लागू होता है जब कोई पीड़ित अगर ये बयान बदल दे कोर्ट में कि भैया मेरे ऊपर तो जो ज़ोर ज़बरदस्ती करके पुलिस ने मुझसे ये बात मनवाई थी, तो पुलिस के ऊपर भी ये सेक्शन लागू होता है 348। मैं जाहिल, उस जाहिल ACP विक्रम राठौड़ जो अपने आप को बता रहा है उसको बताना चाहता हूं, बेटा जो तू इससे कबूलवाने की कोशिश कर रहा है, अगर तू वास्तव में, मुझे पता है तू जाहिल है, तू बेगैरत है, तू गंवार है, तू अनपढ़ है, तीसरी फैल है, पांचवी फैल है, अगर तू वास्तव में ACP होता भी और किसी से फोन पर इस तरह से कुछ बात मानने के लिए, उसको मनवाने के लिए दबाव बनाता, तो तेरे ऊपर ये सेक्शन लागू होता। उसके बाद उस जाहिल इंसान ने एक बात और कही कि उसके लिए तो हमने टीम भेज दी थी, किसके लिए? लड़की के लिए तो हमने टीम भेज दी है, बेटा तुम्हारा नंबर सर्विस लाइन पर डाल रहा हूं। भैया सर्वेलेंस सुना था हमने, फोन टैपिंग सुना था, ठीक है, और आ, भाई ट्रैकिंग ट्रेसिंग सुना था, पर ये सर्विस लाइन पर कैसे नंबर डाला जाता है किसी को पकड़ने के लिए, किसी से कोई बात पूछने के लिए? अरे भैया ACP हो, जब लड़की का पता तुम्हें पता चल सकता है तो लड़के का काहे नहीं लगा जो उसको नंबर सर्विस लाइन पे डाल रहा हूं? ऐसी कौन सी सर्विस लाइन है तुम्हारी जो एड्रेस निकाल के दे देगी यार? मतलब कुछ भी।
अपने आप को रियल पुलिस वाला दिखाने के लिए कुछ एक दो अंग्रेजी के वर्ड ये बोल देते हैं ताकि लोग इनको समझे वास्तव में पुलिस वाला है। और सुनिए,
मत सोचना कि नंबर बंद करने से आप फोन उठाएँगे नहीं तो बच सकते हैं।
नहीं सर, तो इसके लिए अब वीडियो कैसे वीडियो कैसे डिलीट होगा सर?
तुझे शर्म आना चाहिए मादर चोत। बेटा यूट्यूब वालों से तुम्हारे पास कॉल नहीं है संजय सिंह यूट्यूब ब्रांच से आया था ना?
यस सर।
आ गया औकात में
दो एक दो दिन पहले आया सर.
तो बेटा उनको फटाफट कॉल करें
Yes sir.
है
और जल्द से जल्द इस वीडियो को डिलीट कराए।
Yes sir.
अगर ये वीडियो डिलीट कराए, अगर ये वीडियो अपलोड हो गया ना तो मादर तो भगवान भी नहीं बचा पाएगा।
Yes sir. Yes sir.
आपको मैं दस मिनट का, दस से पंद्रह बीस मिनट का मौका दे रहा हूँ, अगर वाइट बचाना है तो इधर
दस से पंद्रह बीस मिनट का।
Yes.
से अभी नहीं नाइट के अंदर टीम निकल जाएगा, क्योंकि मेरे पास डीएम साहब के सख्त आदेश हैं।
अच्छा सर, और तो वो लड़की के लिए क्या होगा
ओ माय गॉड, डीएम साहब के सख्त आदेश हैं यार, वाह भैया, इसने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया? अगर कर भी दिया तो कौन सा गुनाह कर दिया कि ACP डीएम सबने सख्त आदेश दे दिए।
सर?
बेटा लड़की के लिए टीम निकल चुकी है, वो मादर चोर की कहाँ पे जाएगी? उसका नंबर हमारे पास है, उसका राजस्थान का लोकेशन बोला है।
अच्छा अच्छा।
तुम कहां से हो?
वो तू छोड़, तू ये बता इस केस से निकलना चाहता है या इसके अंदर इन्वॉल्व रहना चाहता है?
हम्म। सर निकलना चाहता हूँ।
निकलना चाहता है ना?
Yes sir.
तो बेटा जल्द से जल्द इस वीडियो को डिलीट करा दे। अगर ये वीडियो अपलोड हो गया ना तो फिर देख तेरा क्या हल हासिल करूंगा मैं।
वैसे तो ये भी ऐसे वीडियो यूट्यूब पे अपलोड नहीं होते हैं सर।
ये दे,
मादर चौथ वो लड़की की जीमेल आईडी के साथ में अपलोड किया जा रहा है, होशियारी दिखा रहा है क्या?
ये दे,
नहीं, मैं क्यों होशियारी
नहीं, हम आपको
मतलब
दिखाऊंगा सर।
क्यों कॉल कर रहे हैं?
मतलब पहली चीज तो जब अपलोड हुआ ही नहीं है, आप कह रहे हैं उनसे कि अपलोड हो गया तो देखना तेरा क्या हसर करूंगा, तो तुम्हें कैसे पता चल गया ACP साहब? देख लो तुम्हारी बहन का कभी हो गया हो। अरे गंदी औलाद ना मजा ना स्वाद, कुछ भी भाई साहब झापट में मुँह देगा वो जो पीड़ित भाई है ना, और ये जो अपने आप को विक्रम राठौड़ बता रहा है, अगर ये पीड़ित उस विक्रम राठौड़ के एक झापट मार दें जो तथाकथित है, क्योंकि सिंगल हड्डी है भैया, ट्रक बगल में से गुजर जाए तो उनकी हालत खस्ता हो जाए, पुलिस को देखकर पतलून गीली हो जाती है, उनकी पीली हो जाती है। वो इस तरह की बात कर रहे हैं और अपना दबदबा दिखाने के लिए बीच बीच में वही गाली एक बोल रहा है जो पुलिस में मतलब महकमे में पुलिस मूवियों में जो अक्सर बोलती है ना, तो वही वाला इसको तो पुलिस वाला बनकर दिखाना है, तो वही लाइन बोल रहा है।
ये कल से मेरे पास यूट्यूब ब्रांच वालों का मेल फॉरवर्ड हुआ है, मैंने इधर से अभी आपको फाइल का चेक करके तब आपको कॉल किया है।
हम्म।
चलो सर हम करा कर रहे बात कर रहे।
जल्द से जल्द डिलीट कराओ और डिलीट का कॉपी लेकर भेज देना अगर बचना है।
नम नंबर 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 सर सेंड कर दीजिएगा।
नंबर आपके पास होगा, उनका कॉल आया होगा आपके पास।
नहीं तो हट गया हट गया सर।
कट गया है।
हाँ।
अच्छे से चेक कर दोबारा से मोबाइल को, कटे कैसे कट जाएगा?
अब अरे हट गया सर अब मोबाइल रिसेट हो गया था।
तो ठीक है, मैं आपको नंबर व्हाट्सएप पे सेंड कर रहा हूँ, ठीक है?
Okay okay.
तौबा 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 तौबा, इन जाहिलों का क्या होगा? इनका तो भैया अल्लाह ही मालिक है, हिसाब इनका वही होगा। इन जाहिलों को कोई सही नहीं कर सकता है, क्योंकि बेशरम तो ये थे, बेहिया भी हैं, बेगैरत भी हैं, बेईमान भी हैं, बिना ईमान वाले हैं। तो भैया इनका हिसाब तो अल्लाह ही लेंगे। अब जन्नत मिलेगी जहन्नुम मिलेगा वही तय करेंगे। पर आपको जहालत का परिचय कराना था, इसलिए इस वीडियो को आज का हमने बनाया। कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा, और ये ज़रूर बताएं कि आप बोर तो नहीं होते हैं मेरे वीडियो में, क्योंकि अगर आप मेरे वीडियो को देखते समय बोर होते हैं तो मुझे कुछ और इलाज करना पड़ेगा, कोई और इंतजाम आपके लिए करना पड़ेगा मेरे दोस्त। आज के इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलते हैं नया वीडियो लेकर नई जानकारी के साथ। रखिए तब तक अपना ख्याल। जय भीम, जय हिंद की सेना साथियों।